Hello divine souls, चलिए चिक कर लेते हैं क्या है उनके दिल में आपको लेकर ? Eight of swords, the harmet and knight of swords क्या है उनके दिल में आपको लेकर ? जिनके बारे में आप सोच रहे हूं क्या है उनके दिल में आपको लेकर ? तो यहां पर हो सकता है आपके person जिस pattern में रहे है इतने दिनों तक वो pattern आपसे बहुत अलग है आप दोनों बहुत अलग हो एक दुसरे जैसी आप दोनों नहीं हो और आपके person बहुत से boundaries खुद को दे चुके है आपके person जैसे इनकी upbringing भी है या इनके जो आसपास के लोग है इन को किसी दरीके से बाँच चुके है इनकी जो thought process है आपसे बहुत अलग है और यह आपके साथ जब होते हैं यह बहुत खुश तो होते हैं अपने life में ग्रो तो कर पाते हैं आपको लेकर attraction है आपको लेकर feelings हैं इनके दिल में लेकिन जो इनका past है उनकी वज़े से यह बहुत साथा feared है और इसलिए यह अपने आपको isolated करते हैं तो आपके person के दिल में जो hidden है वो कुछ ऐसा है आपके person आपके साथ एक love life चाहते हैं happy life चाहते हैं आपसे दूर नहीं होना चाहते हैं आपके person आपको clarity देना चाहते है कि क्यों आपके person आपसे इतना distance बनाते है या क्यों यह बंधा हुआ सा feel करते हैं fear में रहते हैं तो यह चाहते हैं सब कुछ clear करना आपके सामने और साथ में इनके दिल में है कि आपको surprises दे आपके साथ अच्छे time spent करें आपके साथ एक happy life इनकी हो romantic connection हो आप दोनों का यही आपके person के दिल में है आपको लेकर लेकिन past के वज़